नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel BHU world पर और मैं Mohit Tiwari, mentor medieval history अर्थात मध्यकालीन इतिहास के मार्गदर्शक के रूप में आज आप सभी के बीच में फिर एक बार उपस्थित हूँ। दोस्तों, मैंने मेडाइवल हिस्ट्री के सिलेबस को स्टार्ट कर दिया है और उस क्रम में अपना पहला टॉपिक हिस्टोरियन एवं उनके जो इम्पोर्टेंट बुक्स है उसके बारे में मैंने आपको बता भी दिया है। आज उसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए दोस्तों आज अपने दूसरे टॉपिक पे हम आपके बीच में चर्चा करेंगे। दोस्तों, अपना जो दूसरा टॉपिक है वो आपके सामने लिखा हुआ है, दरगाह, मकबरा, उलेमा, खुतबा, मुफ्ती, खानकाह, पीर एवं काजी। दोस्तों, आपके जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर है उसमें कुछ ऐसे टर्मिनोलॉजी को पूछा गया है। मैंने अपने पहले लेक्चर में आपको कुछ टर्मिनोलॉजी बताया था, जैसे difference between Shia Sunni, history of Khalifa, Islam Mohammad साहब इत्यादि लोगों के विषय मैंने बताया था। लेकिन दोस्तों उसके अलावा ऐसे भी प्रश्न आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में पूछे गए हैं। तो मैं जितने भी लेक्चर्स आपको दूंगा दोस्तों उसमें मेरा जो पहला टॉपिक रहेगा वो कुछ ऐसे ही इस्लामिक टर्मिनोलॉजी रहेंगे जो आपके एंट्रेंस की दृष्टि से काफी महत्वपूर्ण है। तो आज मैं दोस्तों इन्हीं सारे टर्मिनोलॉजी के विषय में आपको बताऊंगा। देखिए दोस्तों, जो ये हिंदी में लिखा गया है इसका मीनिंग इंग्लिश में भी वही होता है। उलेमा को हिंदी में हम लोग उलेमा ही कहते हैं और इसको इंग्लिश में ही हम लोग उलेमा ही कहते हैं। तो आप बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होइएगा कि सर हिंदी में पढ़ा रहे हैं, इसका इंग्लिश में इसका डेफिनेशन क्या होगा, इंग्लिश में इसकी मीनिंग क्या होगी, हम लोग एग्जाम में कहीं कंफ्यूज ना हो जाए। दोस्तों आप बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होंगे, इन्हें जो हिंदी में कहते हैं वही हम इन्हें इंग्लिश में भी कहते हैं। उसके बाद दोस्तों जो आज अपना लेक्चर का दूसरा टॉपिक रहेगा, मोहम्मद बिन कासिम, महमूद गजनवी और मोहम्मद गोरी। दोस्तों मैंने आपको पहले ही बता दिया है सिलेबस के स्टार्टिंग के दौरान ही कि हम लोग मेडाइवल हिस्ट्री के अंतर्गत 712 से 1707 तक के हिस्ट्री को पढ़ेंगे। तो दोस्तों आपको पता होगा कि 1206 में गुलाम डायनेस्टी की स्थापना दिल्ली सल्तनत के अंतर्गत होती है, लेकिन उसके पहले स्थापना हुई कैसे, इसके क्या रीजन रहे, किस शासक का, किस रूलर का योगदान रहा, किस अटैकर का योगदान रहा, हम लोग दोस्तों इसको भी पढ़ेंगे, क्योंकि बिना इसके पढ़े हम लोग गुलाम वंश की स्थापना कैसी हुई, उसका एस्टेब्लिशमेंट कैसे हुआ, उसको दोस्तों हम नहीं समझ सकते हैं। तो उसको समझने से पहले हम तीन महत्वपूर्ण अटैकर के बारे में आज आपको समझाएंगे, जिसमें पहले अपने मोहम्मद बिन कासिम रहेंगे दोस्तों, दूसरे नंबर पे महमूद गजनवी और तीसरे नंबर पे मोहम्मद गोरी रहेंगे। उसके बाद आज जो अपना लेक्चर का तीसरा टॉपिक रहेगा दोस्तों वो है सिख संप्रदाय।
दोस्तों, वर्तमान में भी भारत के इतिहास में जितना सिख संप्रदाय का या सिख धर्म के अनुयायियों का योगदान है उतना पहले भी हुआ करता था। इस धर्म के लोगों ने भारतीय इतिहास को स्वर्णिम बनाने में एक गोल्डन पीरियड के रूप में योगदान दिया। इसकी स्थापना किसने की और इसमें कितने सिख गुरु हुए, इन सारे चीजों का दोस्तों आज मैं आपके बीच में जिक्र करूंगा, क्योंकि आपके प्रवेश परीक्षा में सिख समुदाय से, सिख संप्रदाय से, सिख रिलीजन से दोस्तों प्रश्न पूछे गए हैं और काफी अच्छे मात्रा में पूछे गए हैं। कभी कभी तो 2 से 3 प्रश्न भी पूछे गए हैं। तो दोस्तों उसके लिए मुझे आज सिख संप्रदाय भी आपको पढ़ाना है। दोस्तों, मैंने सिलेबस के चर्चा के दौरान सिख संप्रदाय का जिक्र नहीं किया था, क्योंकि मैंने सोचा था कि इसको मैं दिल्ली सल्तनत के दौरान ही पढ़ा दूंगा। लेकिन दोस्तों इसके टॉपिक थोड़ा डीप में अगर आपको मैं पढ़ाऊंगा तो आपको ज्यादा समझ में आएगा। इसी के वजह से मैंने इसके अपने पहले लेक्चर्स में ही सम्मिलित करने का ही सोचा और दूसरे लेक्चर में मैंने आपको सिर्फ और सिर्फ दिल्ली सल्तनत को ही पढ़ाने का निर्णय लिया है। तो आज हम अपने लेक्चर की दोस्तों शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों हम सबसे पहले दरगाह की मीनिंग को देखते हैं। दरगाह किसे कहते हैं? तो आप क्लास 12 तक अगर सूफीज्म पढ़े होंगे, सूफीवाद किसे कहते हैं, भक्ति मूवमेंट के अंतर्गत आपने सूफीवाद को पढ़ा होगा। तो सूफीज्म क्या था? देखिए दोस्तों, कुछ ऐसे मुस्लिम धार्मिक गुरु हुए जो जितना ही मुसलमानों के बीच में प्रतिष्ठित थे या फेमस थे, उतना ही हिंदुओं के बीच में वो फेमस थे। तो वह जब भारत आते हैं तो वह अपने ज्ञान के माध्यम से मुसलमान, हिंदू एवं विभिन्न धर्म के अनुयायियों को अट्रैक्ट करते हैं। तो इनकी जब डेथ होती थी, इनकी जब मृत्यु होती थी, तो इनके डेड बॉडी को जहां दफनाया जाता था उस स्थान को, अर्थात जहां इनकी समाधि बनाई जाती थी उस स्थान को दोस्तों वर्तमान में हम दरगाह कहते हैं। जैसे अभी वर्तमान में भारत के विभिन्न हिस्सों में बहुत ही महत्वपूर्ण दरगाह है, जैसे मुंबई में हाजी अली का दरगाह है, राजस्थान के अजमेर में ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह है, दिल्ली में निजामुद्दीन औलिया की दरगाह है। तो दोस्तों ये भारत में कुछ ऐसे ही पवित्र सूफी संत हुए हैं, प्रसिद्ध सूफी संत हुए हैं, जिनकी डेड बॉडी जहां दफनाई गई है उसको हम दरगाह के नाम से जानते हैं। तो अगर आपके प्रवेश परीक्षा में, एंट्रेंस में अगर ऐसा प्रश्न पूछा जाता है कि दरगाह से क्या तात्पर्य है, what do you meaning of dargah, तो दोस्तों इसको आप सिर्फ और सिर्फ यही समझिएगा कि वह धार्मिक फेमस पर्सन जिसकी समाधि जहां हुई है उसे ही हम दरगाह कहते हैं। इसके बाद दूसरा जो अपना है दोस्तों वो है मकबरा। देखिए दरगाह और मकबरा में डिफरेंस क्या है। दरगाह के लिए दरगाह शब्द का जो हम प्रयोग करते हैं वो किसी धार्मिक नेता के रूप के लिए करते हैं, मतलब जो धर्म के माध्यम से अपने चीजों को, अपने कार्यों को लोगों के बीच में पहुंचाता है। लेकिन मकबरा हम रूलर के लिए प्रयोग करते हैं, वह शासक जिसकी डेथ हो जाती है उसकी डेड बॉडी को जहां दफनाया जाता है, अर्थात जहां उसकी कब्र होती है उसे हम मकबरा कहते हैं। उसके कब्र के ऊपर जिस बिल्डिंग को बनाया जाता है उसके ऊपर एक विशेष रूप की आकृति बनी होती है जो मुख्य रूप से गुंबद के गुंबद के प्रकार का होता है, उसे आप इस तरीके से समझ सकते हैं। इसे ही दोस्तों इस प्रकार का स्ट्रक्चर जहां बनता है उसे हम मकबरा कहते हैं। तो अगर आपके प्रवेश परीक्षा में पूछा जाएगा कि मकबरा किसे कहते हैं तो उसके ऑप्शन में यह भी लिखा रहेगा कि सुल्तानों के अर्थात रूलरों की कब्र को ही हम मकबरा कहते हैं। तो दरगाह और मकबरा में आप डिफरेंस दोस्तों समझ ही गए होंगे। इसके बाद अपना अगला जो है वो टर्मिनोलॉजी है वो उलेमा। इसे इंग्लिश में भी दोस्तों उलेमा ही कहते हैं। उलेमा किसे कहते हैं? देखिए, हर धर्म के अपने एक विशेष ज्ञाता होते हैं। जैसे हिंदू धर्म के जो जानकार होते हैं, वेद, पुराण, उपनिषद, इन सारी चीजों का अध्ययन करते हैं तो उन्हें हम पंडित कहते हैं, अर्थात वह हिंदू धर्म के ज्ञाता होते हैं। इसी प्रकार से सिख धर्म के भी ज्ञाता होते हैं, ईसाई धर्म के भी ज्ञाता होते हैं। उसी प्रकार से दोस्तों मुस्लिम अर्थात इस्लाम धर्म के जो इस्लाम धर्म की सारे कुरान का, हदीस का इत्यादि जो उनके ग्रंथ हैं, उन चीजों का जो जानकार होता है उसे हम उलेमा कहते हैं। अर्थात जो धार्मिक गुरु होता है मुसलमानों का या इस्लाम का, उसे हम उलेमा के नाम से जानते हैं। तो अगर प्रश्न कभी भी पूछा जाए कि उलेमा से क्या तात्पर्य है, उलेमा हम किसे कहते हैं, तो इसका उत्तर दोस्तों यही होगा कि जो धार्मिक प्रमुख होता है, जो धर्म का जानकार होता है, उसे ही हम उलेमा कहते हैं। उसके बाद दोस्तों अगला अपना टर्मिनोलॉजी है खुतबा। ये काफी इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजी है दोस्तों। इस टर्मिनोलॉजी से सामना आपका जितना ही दिल्ली सुल्तनत के अंतर्गत होगा उतना ही आपका मुगल डायनेस्टी तक भी होगा। तो इसको समझना दोस्तों काफी इंपॉर्टेंस है। खुतबा होता क्या है? देखिए, मैंने आपको सिलेबस के दौरान जब सिलेबस को स्टार्ट किया तभी मैं खलीफा बताते के दौरान ये बताया था कि खलीफा को आप जानिए, क्योंकि आगे जब आप पढ़ेंगे हिस्ट्री तो आपको खलीफा जैसे शब्दों का सामना करना पड़ सकता है। और खलीफा के विषय में मैंने बताया कि यह इस्लाम के अंतर्गत धार्मिक एवं राजनैतिक गुरु होता है, जो मुख्य रूप से बगदाद में बैठा करता था। तो दोस्तों जितने भी जहां जहां भी इस्लाम धर्म का प्रसार फैला हुआ था, जहां भी विस्तार इस्लाम धर्म का था, वहां जब कोई नया रूलर बनता था, कोई नया शासक बनता था, तो एक विशेष प्रकार का पत्र उसके लिए पढ़ाया जाता था। उस पत्र में खलीफा के नाम का जिक्र किया होता था और वह खलीफा को ही अपना साक्षी मान के, खलीफा की अनुपस्थिति में ही, अप्रत्यक्ष रूप से अनुपस्थिति उसकी होती थी, इनडायरेक्टली होती थी, उसके नाम से ही अपने वो शासन सत्ता को चलाता था। और एक प्रकार से वह कहता था कि मैं जो भी कार्य कर रहा हूं वो आपके सिद्धांतों के अनुसार ही कर रहा हूं, आपके प्रिंसिपल्स को मानते ही मैं शासन चला रहा हूं। तो मिला जुला के दोस्तों कहने का मतलब यही है कि कोई भी रूलर जब खुद को अपने को स्थापित करता है और वह खलीफा को साक्षी मानकर अर्थात उनको एक एविडेंस के रूप में अपने शासन को चलाता है, तो उस जिस पत्र के माध्यम से इन सारी चीजों का वो जिक्र करता है उस पत्र को ही हम खुतबा कहते हैं। तो अगर एग्जाम में कभी भी पूछा जाए कि खुतबा क्या होता है तो उसमें ऑप्शन में दोस्तों दिया रहेगा कि खलीफा से एक प्राप्त अनुमति पत्र, या उसमें वो लिखा रहेगा कि खलीफा के नाम से पढ़ा गया पत्र। तो दोस्तों खलीफा का आप अर्थ समझ ही गए होंगे।
मुफ्ती किसे कहते हैं? मुफ्ती दोस्तों तब भी हुआ करता था और आज भी मुफ्ती हुए हैं। आपने सुना होगा कि फला व्यक्ति के नाम फतवा जारी हो गया, तो ये जो फतवा जारी होता है यह काम मुफ्ती का ही होता है। मतलब यह धर्म के मामले में जानकार होते हैं और कोई भी व्यक्ति अगर इस्लाम के विरुद्ध काम करता है तो उसे एक चेतावनी देने के लिए विशेष प्रकार के पत्र को यह जारी करते थे। उस पत्र को फतवा कहते थे और फतवा को जारी करने की जो जिम्मेदारी होती थी दोस्तों वो मुफ्ती की होती थी। तो अगर कभी भी आपके एग्जाम में, आपके एंट्रेंस में प्रश्न पूछा जाएगा कि मुफ्ती किसे कहते हैं, तो ऑप्शन में दिया रहेगा कि फतवा जारी करने की जिम्मेदारी या फतवा जारी करने का अधिकार। तो दोस्तों मुफ्ती का काम यही होता था। उसके बाद अगला जो टर्मिनोलॉजी है दोस्तों वो खान का है। इसे इंग्लिश में भी हम खान का ही कहते हैं। खान का होता क्या है? देखिए, जितने भी सूफी संत हुए, जैसे निजामुद्दीन औलिया हुए, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती हुए, बाबा फरीद हुए, कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी हुए, ये सारे फेमस सूफी संत हुए दोस्तों। तो इनकी जो रेजिडेंस होते थे, इनका जो निवास स्थान होता था, जहां ये ठहरते थे, उस स्थान को ही दोस्तों हम खानकाह कहते हैं। अर्थात जैसे हमारा ही आपका ही जो घर है, हम लोग का रेजिडेंस हुआ, तो ऐसे ही जो जितने भी सूफी संत हुए उनका जो रेजिडेंस हुआ, उनका जो निवास स्थान हुआ, उसको इस्लामिक टर्मिनोलॉजी में दोस्तों खानकाह कहा गया। यह क्वेश्चन दोस्तों पिछले बार की परीक्षा में पूछा गया है कि खानकाह से क्या तात्पर्य है। ऑप्शन में दिया हुआ है कि सूफी संतों का निवास स्थान। तो दोस्तों खानकाह भी आप समझ ही गए होंगे। उसके बाद अगला जो है वह पीर है। दोस्तों चाहे हम हो, चाहे आप हो, चाहे कोई भी हो, वह किसी विशेष व्यक्ति को अपना गुरु मानता है, कहता है कि ये हमारे गुरु हैं, इन्हीं को हम अपना आइडियल मान के अपने काम को आगे करते हैं, इन्हीं को अपना हम आइडियल मानते हैं। तो ऐसे ही दोस्तों जितने भी सूफी संत हुए उनको जो उनके अनुयायी थे वो अपना पीर कहे। जैसे आप आगे बढ़ेंगे कि जो कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी हैं, कुतुबुद्दीन ऐबक, जिनके बारे में मैं गुलाम वंश की, गुलाम डायनेस्टी के बारे में बताते समय बताऊंगा, तो जो कुतुबुद्दीन ऐबक है वो कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी को अपना आइडियल मानते थे, अपना गुरु मानते थे। तो उस गुरु को दोस्तों इस्लाम में पीर के नाम से जानते हैं। अर्थात जिस प्रकार से हम लोग अपने टीचर्स को गुरु कहते हैं, उसी प्रकार से जो इस्लाम में रूलर हुए वो अपने गुरुओं को पीर के नाम से बुलाते थे। तो अगर कभी भी आपके प्रश्न में, आपके इंटरेस्ट में प्रश्न पूछा जाता है कि पीर से क्या तात्पर्य है, तो ऑप्शन में दोस्तों दिया रहेगा गुरु, तो आप बिल्कुल ही गुरु को टिक करिएगा, ये आपका जो उत्तर है बिल्कुल सही होगा। लास्ट है दोस्तों काजी। काजी क्या होता था? आप जज के बारे में जानते होंगे, अर्थात न्यायविद, जो कि कोर्ट में बैठ के न्याय करता है। तो आज हम जिसे न्यायविद कहते हैं, जिसे हम जज कहते हैं, जो जजमेंट करता है, उसे हम इस्लामिक टर्मिनोलॉजी में दोस्तों काजी कहते हैं। काजी होता कौन था, काजी किसे अपॉइंट किया जाता था? तो दोस्तों जो उलेमा है, उलेमा ही आगे चलकर काजी बनते थे, चूंकि ये पढ़े लिखे होते थे और इस्लाम के ये जानकार होते थे, इस्लाम के सारे धर्म ग्रंथों की इनको जानकारी होती थी। आपको पता भी होगा वर्तमान में भारत में भी खास जब अपना जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें विशेष प्रकार से जो अल्पसंख्यक है, जो माइनॉरिटी है, उनके लिए विशेष प्रकार की प्रोटेक्शन की बात की गई है, क्योंकि वो अपने धर्म के नियमों को मानते हैं, अपने वो धर्म के अनुसार अपने जीवन को संचालित करते हैं। तो दोस्तों जो काजी होते हैं वो धर्म के जानकार होते हैं और वो एक जज के रूप में भूमिका निभाते हैं। वो हदीस कुरान के अंतर्गत सारे ही मामलों की वह पंचायत करते हैं, सारे मामलों को सुलझाते हैं। तो उलेमा ही लोग आगे चलकर काजी के पद को निभाते थे, अच्छा, अर्थात काजी के पद पे अपॉइंट होते थे। तो दोस्तों मैं आपको 5 से 6 टर्मिनोलॉजी के बारे में आज बताया। इनसे आपके प्रवेश परीक्षा में प्रश्न पूछे जाने की दोस्तों संभावना बहुत ज्यादा है और पिछले प्रीवियस ईयर के प्रश्नों में पूछे भी गए हैं। अगर आप प्रीवियस ईयर के प्रश्नों को पढ़ेंगे तो उसमें आपका ऐसे टर्मिनोलॉजी से सामना अवश्य होगा। तो मेरे द्वारा बताए गए इन सारे टर्मिनोलॉजी को दोस्तों आप बार बार सुनिएगा और याद करिएगा, ये आपके प्रवेश परीक्षा में अवश्य पूछे जाएंगे और आपके प्रवेश परीक्षा में आपके एंट्रेंस में नंबर लाने में सहयोगी भी साबित हो सकते हैं। दोस्तों इसके बाद हम स्टडी करेंगे उन 3 महत्वपूर्ण अटैकर के बारे में जो 1206 में दिल्ली सल्तनत की स्थापना कराने में एक महत्वपूर्ण भूमिका के रूप में हमारे समक्ष, आपके समक्ष आते हैं। तो आइए हम देखते हैं उनको। तो दोस्तों इन टर्मिनोलॉजी के बाद हम लोग 3 महत्वपूर्ण अटैकर के बारे में पढ़ेंगे, अर्थात 3 महत्वपूर्ण आक्रमणकारियों के विषय में पढ़ेंगे जिन्होंने 1206 के पहले भारत पर एक निश्चित समय के बाद आक्रमण किया और उस आक्रमण के क्या परिणाम रहे इनको भी हम लोग देखेंगे। तो सबसे पहले हम जिसके बारे में दोस्तों स्टडी करेंगे वो है मोहम्मद बिन कासिम। दोस्तों इनसे रिलेटेड एक या दो प्रश्न आपके इंट्रेंस में पूछे जाते हैं। प्रश्न की रूपरेखा, जो प्रश्नों का नेचर है वो बड़ा सिंपल होता है। तो वह प्रश्न क्या रहते हैं मैं इनके विषय में समझाऊंगा, उसी में से प्रश्न पुट भी होते हैं। तो आइए हम देखते हैं कि मोहम्मद बिन कासिम था कौन, इसने कब और कहां भारत पर आक्रमण किया। दोस्तों इराक जो एक गल्फ कंट्री है, यहाँ का जो राजा था वह अल हज्जाज था, अल हज्जाज। तो यह जो मोहम्मद बिन कासिम था दोस्तों, यह अल हज्जाज का ही भतीजा, दामाद एवं दास था, अर्थात इसके अंतर्गत तो इसके अंडर में वह वर्क करता था। उसकी उम्र मात्र 17 वर्ष थी। कब दोस्तों? 17 वर्ष उसकी उम्र 712 ईस्वी में थी। अल हज्जाज ने उसी समय इसको एक काफी इंपॉर्टेंट टास्क दिया। टास्क क्या था दोस्तों? कि इसको भारत के सिंध क्षेत्र पर आक्रमण करना था। दोस्तों 712 में जो सिंध था वो भारत का ही हिस्सा था, वर्तमान में यह पाकिस्तान का हिस्सा है, लेकिन उस समय यह भारत का हिस्सा था। तो अल हज्जाज ने इसको सिंध पर आक्रमण करने की जिम्मेदारी सौंपी। उसी जिम्मेदारी का दोस्तों इसने निर्वहन करते हुए 712 में भारत पर आक्रमण किया।
जो सिंध क्षेत्र है दोस्तों भारत का, वह उत्तर पश्चिम का क्षेत्र है, अर्थात फ्रंटियर रीजन का यह क्षेत्र है सिंध। उस समय वहां का राजा कौन था दोस्तों जब इसने भारत पर आक्रमण किया? वहां का राजा दोस्तों दाहिर था। तो 712 ईस्वी में मोहम्मद बिन कासिम ने भारत के सिंध क्षेत्र पर आक्रमण किया। आक्रमण के क्या परिणाम रहे दोस्तों? दोस्तों उस युद्ध में मोहम्मद बिन कासिम को काफी सफलता नहीं मिली। हाँ, ये युद्ध उसने अवश्य जीता, काफी लूटपाट भी भारत में की, लेकिन उसको विशेष सफलता नहीं मिली। वह अपने शासन सत्ता को भारत में स्टेब्लिशमेंट नहीं कर पाया और वह फिर यहाँ से लूटपाट करके पुनः अपने क्षेत्र अरब की ओर लौट गया। तो दोस्तों आपके प्रवेश परीक्षा में इससे क्या प्रश्न पूछे जा सकते हैं? प्रश्न दोस्तों यही रहेंगे कि मोहम्मद बिन कासिम ने भारत पे कब आक्रमण किया? उत्तर है दोस्तों 712 AD में आक्रमण किया। आक्रमण के दौरान भारत का राजा कौन था, भारत का रूलर कौन था, सिंध क्षेत्र का रूलर कौन था? तो दोस्तों दाहिर था। उम्र के समय उसकी उम्र कितनी थी? दोस्तों 17 वर्ष थी। वह किसके आदेश पर भारत पे आक्रमण किया? दोस्तों ऑब्वियसली उत्तर है इराक के राजा हल हज्जाज के आदेश पे उसने भारत पे आक्रमण किया। तो दोस्तों ऐसे ही प्रश्न मोहम्मद बिन कासिम से रिलेटेड आपके प्रवेश परीक्षा में पूछे जाएंगे, और पूछे जाएंगे नहीं दोस्तों, पूछे जाते भी हैं और प्रीवियस ईयर में तो पूछे भी गए हैं, इसलिए मैंने इस टॉपिक को पढ़ाना काफी इंपॉर्टेंट समझा। इसके बाद दोस्तों हम जो दूसरे अटैकर के बारे में पढ़ेंगे वह काफी ही फेमस नाम है दोस्तों, महमूद गजनवी। महमूद गजनवी। दोस्तों इसकी भी हिस्ट्री को हम थोड़ा सा संक्षेप में आपको बता देंगे, ऐसे क्या होगा कि आपको प्रश्न समझने में आसानी होगी। 1962 में दोस्तों दूसरा जो काफी इंपॉर्टेंट अटैकर है वह है महमूद गजनवी। इसके भी हिस्ट्री को हम संक्षेप में बता देंगे। इससे क्या होगा कि इससे रिलेटेड जो भी प्रश्न पूछे जाएंगे उन प्रश्नों को हल करने में आपको आसानी होगी। 962 ईस्वी में समन डायनेस्टी, समन वंश के एक वर्कर था, अर्थात समन वंश के अंतर्गत वह काम करता था। उसका नाम था दोस्तों अलप्तगीन। अलप्तगीन। इसने दोस्तों गजनी के क्षेत्र में गजनी वंश के नाम से एक नए वंश की नींव डाली, अर्थात इसने गजनी डायनेस्टी को एस्टेब्लिशमेंट किया, गजनी वंश। इसके बाद दोस्तों 977 में अलप्तगीन का दास एवं इसका दामाद सुबुक्तगीन, सुबुक्तगीन इसने दोस्तों अलप्तगीन के डेथ के बाद गजनी वंश की सत्ता को संभाली, अर्थात गजनी वंश का यह अब नया शासक बन गया। 986 में दोस्तों इसने भारत पर आक्रमण कर दिया। भारत पे आक्रमण इसने भारत के किस हिस्से में किया? तो यह फ्रंटियर रीजन में दोस्तों भारत के आक्रमण किया, अर्थात उत्तर पश्चिमी के क्षेत्र पे यह इसने आक्रमण किया। उस समय भारत का राजा कौन था दोस्तों? जयपाल था। तो 986 AD में सुबुक्तगीन ने भारत पे आक्रमण किया। उस समय भारत का राजा जयपाल था। इसने भारत पे आक्रमण किया और यह भारत को जीत भी लिया, अर्थात भारत के उस रीजन को इसने जीता और भारत के जो फोर्ट थे वहां को उसने अपने संरक्षण में ले लिया और भारी धन संपदा को इसने लूटा। इसके बाद दोस्तों 997 AD में सुबुक्तगीन की डेथ हो जाती है। इसकी जब डेथ होती है दोस्तों तो इसके दो पुत्र रहते हैं, एक का नाम है इस्माइल और दूसरे का नाम है महमूद। तो 997 में दोस्तों इन दोनों के मध्य कंफ्लिक्ट हो जाता है। किसके लिए? कि अब कौन राजा बनेगा, अर्थात सुबुक्तगीन के बाद गजनी वंश की सत्ता पे कौन काबिज होगा। इन दोनों के बीच दोस्तों स्ट्रगल स्टार्ट हो जाती है और इस स्ट्रगल में महमूद विजयी होता है, अर्थात वह इस्माइल को मार के गजनी वंश की सत्ता पे खुद को काबिज कर देता है। तो यही जो महमूद है दोस्तों, आगे चलकर महमूद गजनवी के नाम से इतिहास में जाना जाता है। अर्थात 998 में यह गजनी वंश का दोस्तों शासक बन जाता है। इस प्रकार से दोस्तों आप महमूद गजनवी के स्टार्टिंग हिस्ट्री को आप समझ गए होंगे। अब हम लोग इंट्रेंस की दृष्टि से इसको समझने का प्रयास करते हैं कि महमूद गजनवी था कौन, उसे हम क्यों जानते हैं, किस परिप्रेक्ष्य में जानते हैं। महमूद गजनवी दोस्तों 1001 AD में यह सबसे पहले भारत पे आक्रमण करता है। भारत के किस क्षेत्र पे आक्रमण करता है? तो फ्रंटियर क्षेत्र पे दोस्तों यह भारत के आक्रमण करता है। हिंदू शाही राजवंश, हिंदू शाही डायनेस्टी का राजा था दोस्तों उसमें जयपाल। जयपाल उसके अगेंस्ट दोस्तों यह आक्रमण करता है, उसके विरुद्ध आक्रमण करता है। लेकिन महमूद गजनवी की इस युद्ध में दोस्तों हार हो जाती है, वह हार जाता है। लेकिन वह हार तो जाता है, लेकिन वह हार नहीं मानता है, वह फिर से उसका मुकाबला करने की तैयारी करने लगता है। और 1002 ईस्वी में दोस्तों वह फिर से पेशावर पर आक्रमण करता है। क्योंकि हिंदूशाही राजवंश का जो विस्तार था वह पेशावर तक था। तो पेशावर पे वह आक्रमण करता है दोस्तों और इस बार वह जीत जाता है, अर्थात जयपाल को वह हरा देता है और भारत में उसके जो जीत का आगाज है वह आरंभ हो जाता है। इस जीत से जयपाल इतना क्षुब्ध होता है, इतना दुख होता है उसको कि वह खुद फिर आगे जाके आत्महत्या कर लेता है। और इस प्रकार से हम देखेंगे कि महमूद गजनवी भारत पर अब जीतने की श्रृंखला की ओर चल पड़ता है। उसके बाद दोस्तों एक के बाद वह 17 आक्रमण भारत पे करता है। जो महत्वपूर्ण रूप से उसका भारत में आक्रमण होता है वह 1025 ईस्वी में होता है। 1025 ईस्वी में दोस्तों आप समझ गए होंगे कि मैं किस इन्वेजन की बात कर रहा हूं, तो वह है सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण। दोस्तों महमूद गजनवी 1025 पर सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण करता है और मंदिर को ध्वस्त करने के साथ साथ मंदिर के जितने भी धन संपदा होते हैं, हीरे जेवरात होते हैं, उन सभी को वह लूट लेता है। और कहा तो जाता है कि इतने धन संपदा उस मंदिर में थे कि लाखों लाख ऊंटों पर लाद के उसने इन सारी धन संपदा को गजनी ले गया। ये आपके प्रवेश परीक्षा से काफी महत्वपूर्ण टॉपिक है दोस्तों। यह प्रश्न पूछा भी जाता है कि सोमनाथ मंदिर पर महमूद गजनवी ने कब आक्रमण किया, तो उसका जो एग्जैक्ट आंसर है दोस्तों 1025 है। मैं अभी क्वेश्चनों की नेचर को बताऊंगा, पहले आप इसको देख लीजिए। इसके बाद दोस्तों इस जो उसका लास्ट आक्रमण भारत में होता है वह 1027 में होता है। किसके विरुद्ध होता है दोस्तों? वो जाटों के विरुद्ध होता है। कभी कभी आपके प्रवेश परीक्षा में प्रश्न पूछा जाता है कि महमूद गजनवी का लास्ट आक्रमण भारत में कौन था, तो 1027 में जाटों के विरुद्ध हुआ उसका जो आक्रमण था वह भारत में अंतिम आक्रमण था। अर्थात 1001 में वह सबसे पहली बार भारत में आक्रमण करता है और लास्ट आक्रमण भारत में कब करता है? 1027 में करता है। इस दौरान दोस्तों उसने भारत में कुल 17 बार आक्रमण किया है। यह क्वेश्चन दोस्तों पूछा भी जाता है कि महमूद गजनवी ने भारत पे कितनी बार आक्रमण किया, तो दोस्तों उत्तर है 17 बार। सबसे पहली बार आक्रमण उसने कब किया? 1001 में। किसके अगेंस्ट किया दोस्तों? जयपाल के अगेंस्ट किया। 1025 में उसने कब कहां आक्रमण किया? सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण किया। इन सब के अलावा दोस्तों एक काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है कि ऐसा भारत का कौन सा रूलर था, कौन सा भारत का किंग था जिससे महमूद गजनवी कभी जीत नहीं पाया? तो दोस्तों वह है 1019-20 में विद्यापति के अंगेस्ट में युद्ध हुआ था। ये दोस्तों विद्यापति जो थे वो चंदेल के गहड़वाल वंश के शासक थे और काफी स्ट्रांग शासक थे। उसमें भारत के सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण और शक्तिशाली शासक माने जाते थे। इसके विरुद्ध 1019-20 में महमूद गजनवी आक्रमण करते हैं, लेकिन वह इस युद्ध में जीत नहीं पाता है। अंततः रात्रि में ही वो अपनी सेना को लेकर वापस लौट जाता है। तो दोस्तों यह क्वेश्चन आपके इंटरेस्ट में कभी पूछा अगर जाएगा कि ऐसा कौन से वंश का शासक था जिससे महमूद गजनवी कभी जीत नहीं पाया, तो वह चंदेल वंश का विद्यापति शासक था, इससे कभी महमूद गजनवी जीत नहीं पाया। तो ऐसे ही क्वेश्चन दोस्तों महमूद गजनवी से आपके प्रवेश परीक्षा में पूछे जाते हैं। कुछ ऐसे भी प्रश्न होते हैं कि महमूद गजनवी का भारत पे आक्रमण करने का क्या एम था, क्या लक्ष्य था। तो दोस्तों आप यह देखेंगे कि मुहम्मद गोरी, जो मैं मुहम्मद गजनवी के बाद आपको पढ़ाऊंगा, वह जब भारत पे आक्रमण करता है तो उसका जो उद्देश्य रहता है कि भारत के अधिकाधिक क्षेत्रों को, भारत के मतलब काफी रीजन को वह अपने अंतर्गत करता है, वहां अपनी शासन सत्ता को स्थापित करता है। लेकिन महमूद गजनवी का दोस्तों यह लक्ष्य नहीं रहता है। उसका लक्ष्य सिर्फ यही रहता है कि भारत की जो धन संपदा है, भारत की जो मनी है, उसको लूट के यहाँ के जो हीरे जवाहरात, गोल्ड डायमंड है, उनको यहाँ से लेके गजनी मुझे जाना है और मुख्य रूप से भारत में इस्लाम का प्रचार करना है और यहाँ की धन संपदा को लूट के गजनी अर्थात अफगानिस्तान मुझे लेके जाना है। वह भारत में स्टैब्लिश खुद को नहीं करना चाहता था, वो भारत को सिर्फ और सिर्फ लूटना चाहता था। तो अगर कभी प्रश्न पूछा जाए कि भारत पे आक्रमण करने का गजनवी का लक्ष्य क्या था, क्या उसका एम था, तो अगर ऑप्शन में दोस्तों यह लिखा रहेगा कि लूटपाट करना, तो आप बिल्कुल लूटपाट को ही सही और एग्जैक्ट मानिएगा और उसी पर टिक करिएगा। दूसरे भी ऑप्शन में अगर आप टिक करेंगे दोस्तों तो आपको निराशाजनक परिणाम मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों गजनवी से क्या प्रश्न पूछा जा सकता है कि महमूद गजनवी के विषय में हमें जानकारी कौन उपलब्ध कराता है, कौन से हिस्टोरियन है जो मुझे उसके विषय में जानकारी उपलब्ध कराते हैं। दोस्तों मैंने अल-बरूनी के बारे में पिछले लेक्चर्स में चर्चा कर दिया है कि उसकी जो पुस्तक है किताबुल हिंद या तहकीक हिंद, उसके माध्यम से हमें महमूद गजनवी के विषय में जानकारी मिलती है। लेकिन उसके अलावा उतबी नाम के एक काफी फेमस हिस्टोरियन है दोस्तों, जिनके किताब तारीखे यामिनी, इस पुस्तक के माध्यम से दोस्तों हमें महमूद गजनवी के काफी हिस्ट्री के बारे में जानकारी मिलती है। यह उसका सर्व पसंदीदा, काफी पसंदीदा दरबारी कवि था। वह भारत में आते समय अल-बरूनी के साथ साथ उतबी को भी लेके आया था। तो अगर कभी भी प्रश्न पूछा जाए कि उतबी के द्वारा लिखे गए ग्रंथ का क्या नाम है, तो तारीख यामिनी, अर्थात कौन सा ऐसा हिस्टोरियन है जो हमें महमूद गजनवी के विषय में जानकारी उपलब्ध कराता है। तो अगर ऑप्शन में अल-बरूनी नहीं रहेगा और उतबी रहेगा दोस्तों, तो आप उतबी को मारिएगा, उतबी ही आपका एग्जैक्ट आंसर होगा। तो इस प्रकार से दोस्तों आप महमूद गजनवी की हिस्ट्री के बारे में पढ़ लिए होंगे। मैंने अभी पीछे जिन चीजों का उल्लेख किया, अलप्तगीन, सुबुक्तगीन, इन सबसे भी कभी कभी प्रश्न पूछे जा सकते हैं कि महमूद गजनवी के वंश का क्या नाम था। तो दोस्तों उसके वंश का नाम गजनवी वंश था, लेकिन इसके अलावा उसकी जो डायनेस्टी है उसको हम यामिनी डायनेस्टी के नाम से भी जानते हैं। क्योंकि उसको मैंने यहाँ लिखा हुआ है यामिनी, उसको जो खलीफा थे उन्होंने यामिनी की उपाधि उससे उसे नवाजा था, तो उसके डायनेस्टी को हम यामिनी डायनेस्टी के नाम से भी जानते हैं। तो अगर कभी प्रश्न पूछा जाएगा कि महमूद गजनवी के डायनेस्टी का क्या नाम था, अगर उसमें गजनी ऑप्शन में नहीं रहेगा और यामिनी रहेगा दोस्तों, तो यामिनी आप आंख मूंद के मार दीजिएगा, क्योंकि उसके वंश का नाम यामिनी भी था। ऐसे ही प्रश्न दोस्तों पूछे जाएंगे। कभी कभी यह पूछा जाता है कि महमूद गजनवी के पिता का क्या नाम था, तो दोस्तों वह है सुबुक्तगीन, उसके पिता का नाम था। उसके दादा का क्या नाम था दोस्तों, अलप्तगीन नाम था। ऐसे ही प्रश्न पूछे जाएंगे। तो इसके बाद दोस्तों हम आगे जिनकी चर्चा करेंगे वह है मोहम्मद गोरी। मोहम्मद गोरी, मोहम्मद गोरी की भी हिस्ट्री दोस्तों काफी लंबी है, वो बताने की आवश्यकता नहीं क्योंकि उससे आपके प्रवेश परीक्षा में प्रश्न नहीं पूछे जाते हैं। मोहम्मद गोरी के बारे में दोस्तों हम 1175 के बाद देखेंगे, क्योंकि इसके बाद ही जितने भी उसने काम किए हैं वह आपके प्रवेश परीक्षा से आपके एंट्रेंस में उस टाइप से ही प्रश्न, उसी में से आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले हम 1175 में घटी घटना को देखेंगे। दोस्तों 1175 में उसने मुल्तान पे पहली बार भारत में आक्रमण किया, अर्थात भारत के मुल्तान पे वो सबसे पहली बार आक्रमण करता है। तो उसका पहला आक्रमण कब होता है? 1175 ईस्वी में। कहाँ होता है? मुल्तान पर होता है। उसके बाद दोस्तों उसका जो दूसरा आक्रमण भारत में होता है वह 1176 ईस्वी में उच्च पर होता है। यह भी दोस्तों मुल्तान के एक पड़ोसी क्षेत्र था जिसे हम उच्च के नाम से जानते हैं, इस पे उसका दूसरा आक्रमण होता है, मतलब सेकेंड इन्वेजन जो होता है उसका वो उच्च पर होता है। ये काफी इंपॉर्टेंस नहीं है दोस्तों, लेकिन फिर भी एक रूपरेखा के लिए, एक भूमिका के लिए आपको इन चीजों को देखना पड़ेगा। इसके बाद दोस्तों वह 1178 ईस्वी में काफी महत्वपूर्ण, ये आपके प्रवेश परीक्षा से है दोस्तों, इसलिए आप इसे विशेष रूप से देखिएगा। इस पे मैं स्टार लगा दे रहा हूं। आप 1178 ईस्वी में उसने गुजरात पर आक्रमण किया, गुजरात पे आक्रमण किया। जब आक्रमण किया तो गुजरात का राजा कौन था दोस्तों? तो मूलराज, इनका दूसरा नाम भीम सेकेंड है।
भीम सेकेंड। दोस्तों 1178 ईस्वी में इसने गुजरात पर आक्रमण किया। आक्रमण के समय वहां का राजा मूलराज अर्थात भीम सेकेंड था। इस युद्ध में दोस्तों मुहम्मद गोरी को पराजय का मुख देखना पड़ा, अर्थात उसकी इस युद्ध में हार हो गई और भीम सेकेंड की जीत हो गई। यह युद्ध दोस्तों हुआ कहाँ था? यह आबू पर्वत पे, आबू माउंटेन पे यह युद्ध दोस्तों हुआ था। तो दोस्तों ये आपके प्रवेश परीक्षा की दृष्टि से काफी महत्वपूर्ण है, क्योंकि कभी यह प्रश्न पूछा जा सकता है कि मुहम्मद गोरी ने 1178 ईस्वी में भारत के किस क्षेत्र पर आक्रमण किया। ऑप्शन है दोस्तों गुजरात। आक्रमण के समय वहां का राजा कौन था? तो अगर ऑप्शन में आपके मूल राज रहेगा दोस्तों तो आप बिल्कुल मूल राज पर टिक मार दीजिएगा, क्योंकि भीम सेकेंड का ही नाम मूल राज था। तो चाहे मूल राज पूछे चाहे भीम सेकेंड पूछे, आप दोनों में से किसी एक को मार दीजिएगा। दोनों में से कोई एक ही ऑप्शन में रहेगा, दोनों कभी नहीं रहेगा। अगर दोनों कभी रहता है तो वो क्वेश्चन गलत हो जाता है। अब अगर पूछा जाएगा कि वह युद्ध हुआ कहाँ था, तो गुजरात के दोस्तों आबू पर्वत के निकट यह युद्ध हुआ था। अब 1178 के बाद दोस्तों जब आप आगे बढ़ेंगे तो 1191, the first battle of Tarain, Tarain का प्रथम युद्ध 1191 ईस्वी में होता है। तराइन का प्रथम युद्ध किसके अगेंस्ट होता है दोस्तों? तो वह पृथ्वीराज के अगेंस्ट में होता है। इस युद्ध का क्या परिणाम रहता है दोस्तों? दोस्तों इस युद्ध में मुहम्मद गोरी की हार हो जाती है और पृथ्वीराज जीत जाते हैं। लेकिन मुहम्मद गोरी थकता नहीं है, वह फिर भारत में आक्रमण करता है और पृथ्वीराज के अगेंस्ट ही आक्रमण करता है। वह आक्रमण कब होता है दोस्तों? वह 1192 ईस्वी में फिर से आक्रमण होता है। लेकिन दोस्तों इस युद्ध का जो परिणाम होता है वह भारत के विपक्ष में आता है, अर्थात वह भारत के अगेंस्ट में आता है। इस युद्ध में मुहम्मद गोरी की जीत हो जाती है। उसकी सफल रणनीति, उसकी कुशल नेतृत्व के माध्यम से और जिस प्रकार से वह उसकी जो सैनिक है, उसके जो सेना होती है, अनुशासन के माध्यम से वह भारतीय सेना को अर्थात पृथ्वीराज को हराता है और भारत में अपने जीत की शुरुआत वह करता है। जिस प्रकार से 1002 में महमूद गजनवी भारत में अपने जीत की शुरुआत करता है, उसी प्रकार से काफी दिनों के संघर्ष के बाद 1192 में तराइन के द्वितीय युद्ध के बाद वह अपना भारत में जीत के साथ आगाज करता है। दोस्तों इस युद्ध के महत्व को अगर आप पानीपत के प्रथम युद्ध के समकक्ष देखेंगे तभी आपको इस युद्ध के महत्व एवं परिणाम समझ में आएंगे। दोस्तों जिस प्रकार से 1526 ईस्वी में पानीपत के प्रथम युद्ध के बाद बाबर ने दिल्ली सल्तनत की सत्ता को खत्म कर मुगल डायनेस्टी नाम के एक नए डायनेस्टी के भारत में नींव डाली, उसी प्रकार से 1192 ईस्वी में मुहम्मद गोरी ने पृथ्वीराज को हराकर भारत में इस्लामिक राज्य की स्थापना करने की ओर अग्रसर हुआ। और उसी का परिणाम रहा दोस्तों कि 1206 ईस्वी में गुलाम वंश की स्थापना भारत में पड़ती है। उसके जो बीज है दोस्तों वह 1192 में ही बो दिए जाते हैं। उसके बाद वह एक एक करके भारत के सारे क्षेत्रों को, छोटे छोटे क्षेत्रों को दोस्तों वह जीतने लगता है और 1205 तक, जब तक उसकी मृत्यु नहीं हो जाती है, वह भारत के सारे क्षेत्रों को विजित करने में लगा रहता है। दोस्तों 1192 के बाद जो उसका दूसरा बैटल होता है, दूसरा महत्वपूर्ण युद्ध होता है, वह चंदावर का युद्ध होता है दोस्तों। चंदावर का युद्ध, चंदावर का युद्ध किसके अगेंस्ट होता है दोस्तों? तो यह राजा जयचंद के अगेंस्ट होता है। राजा जयचंद के अगेंस्ट दोस्तों यह युद्ध होता है। इसमें भी मुहम्मद गोरी जीत जाता है। आपके प्रवेश परीक्षा में, आपके एंट्रेंस में कभी यह प्रश्न पूछा गया है कि किस युद्ध में मुहम्मद गोरी जीतता है, तो ऑप्शन में यह रहता है, पहला कि तराइन का प्रथम युद्ध, मतलब किस युद्ध में वो जयचंद को हराता है। पहला तराइन का प्रथम युद्ध, दूसरा तराइन का द्वितीय युद्ध, तीसरा कन्नौज का युद्ध, चौथा चंदावर का युद्ध रहता है। तो दोस्तों चंदावर का युद्ध अगर आपके ऑप्शन में रहेगा तो आप आंख मूंद के चंदावर के युद्ध को ही टिक करिएगा। 1194 में राजा जयचंद के विरुद्ध मुहम्मद गोरी ने चंदावर नामक स्थान पर युद्ध किया था। तो इस प्रकार से दोस्तों आप मुहम्मद गोरी के भी हिस्ट्री को, उसके समय में घटी घटनाओं को आप देख लिए हैं और इससे ही रिलेटेड प्रश्न आपके प्रवेश परीक्षा में, आपके एंट्रेंस में पूछे जाएंगे। इससे बाहर के दोस्तों प्रश्न नहीं पूछे जाएंगे। पढ़ाने को तो मुहम्मद गोरी से रिलेटेड काफी टॉपिक है, काफी कंटेंट है जो मैं आपको बताऊं और महत्वपूर्ण भी है, लेकिन दोस्तों इस समय आपके इस एज में, आपके इस प्रवेश परीक्षा में दोस्तों इंपॉर्टेंस नहीं रखता है, क्योंकि क्वेश्चन मैंने कई सालों से देखा है कि ऐसे भी प्रश्न पूछे गए, इससे बाहर के प्रश्न नहीं पूछे गए हैं। तो मैंने इन्हीं सब प्रश्नों को बताना दोस्तों जरूरी समझा। इसके बाद हम चर्चा करेंगे सिख संप्रदाय की, सिख रिलीजन की, जो आपके प्रवेश परीक्षा के लिए काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक दोस्तों होने वाला है, उससे ही प्रश्न पूछे जाते हैं। तो आइए हम चर्चा करते हैं सिख रिलीजन की। तो दोस्तों आइए अपने आज इस लेक्चर के अंतिम टॉपिक पे चर्चा करते हैं, जो आपके प्रवेश परीक्षा की दृष्टि से, आपके एंट्रेंस की दृष्टि से दोस्तों काफी महत्वपूर्ण है। इससे एक या दो प्रश्न पूछे जाते हैं, चाहे वह आर्ट्स के एंट्रेंस में पूछे जाए दोस्तों, चाहे वह सोशल के एंट्रेंस में पूछे जाए। तो सबसे पहला जो नाम है दोस्तों, मैंने मुख्य रूप से 10 महत्वपूर्ण नामों को लिखा है और इन्हीं 10 नामों को आपको पढ़ना भी है, क्योंकि 10 ही सिख गुरु हुए हैं। उसके बाद गुरु गोविंद सिंह ने मना कर दिया था कि हमारे बाद अब कोई सिख गुरु नहीं होगा। तो हमें सिलेबस के क्रम में सिर्फ 10 गुरुओं के बारे में ही अध्ययन करना है। इसमें भी हमें 5-6 लोगों के विषय में ही उनके समय में घटी घटनाओं, इंसिडेंट्स को ही देखने हैं। तो क्रम में सबसे पहले हम दोस्तों गुरु नानक देव के विषय में बात करते हैं। दोस्तों सिख धर्म की स्थापना गुरु नानक देव ने ही किया था।
तो अगर कभी भी प्रश्न पूछा जाए कि सिख संप्रदाय की, सिख धर्म की जन्मदाता किसे कहा जाता है, कि नींव किसने डाली, तो दोस्तों आपका उत्तर होगा गुरु नानक देव। इनका जन्म 1469 ईस्वी में तलवंडी में हुआ। तलवंडी में दोस्तों इनका 1469 ईस्वी में जन्म हुआ और उसके बाद इन्होंने सिख धर्म की स्थापना की और 1539 ईस्वी में इनका देहावसान अर्थात इनकी डेथ हो जाती है। और इन्होंने अपने जन्म के मतलब जब ये जिंदा थे, जब ये जीवित थे, उसी दौरान इन्होंने अपना उत्तराधिकारी गुरु अंगद को बना दिया। गुरु अंगद जब इनके उत्तराधिकारी बने तब गुरु अंगद की उपाधि उन्हें मिली। उसके पहले इनका जो नाम था गुरु लहना था, लहना अर्थात गुरु अंगद की उपाधि धारण करने से पहले, विरुद्ध धारण करने से पहले इनका नाम गुरु लहना था। तो अगर कभी भी प्रश्न पूछा जाए कि गुरु नानक देव के उत्तराधिकारी कौन थे, अगर ऑप्शन में लहना रहे, गुरु अंगद देव नहीं रहे, तो आप लहना को टिक कर दीजिएगा, क्योंकि दोनों नाम इन्हीं के थे। तो इन्होंने 1539 से 1552 तक सिख धर्म के गुरु के रूप में काम धाम संभाला। इनके समय में सबसे महत्वपूर्ण काम क्या हुए, तो दोस्तों जो आपके प्रवेश परीक्षा में कभी कभी पूछे जाते हैं, इन्होंने गुरुमुखी लिपि की शुरुआत की। गुरुमुखी लिपि, इस लिपि की दोस्तों इन्होंने शुरुआत की, अर्थात इसके जन्मदाता, इसके फादर गुरु लहना, गुरु अंगद को ही माना जाता है। तो अगर आपके प्रवेश परीक्षा में यह प्रश्न पूछा जाए कि गुरु अंगद ने किस लिपि को जन्म दिया, अर्थात गुरुमुखी लिपि के जन्मदाता, गुरुमुखी लिपि के फादर कौन है, तो आंसर गुरु लहना या गुरु अंगद ही होगा। तो इनके समय में यही एक महत्वपूर्ण घटना घटी कि गुरुमुखी लिपि की शुरुआत हुई। इसके बाद दोस्तों हम देखेंगे गुरु अमरदास को। अमरदास के समय में दोस्तों कोई इंपॉर्टेंट काम नहीं हुए हैं, काम तो हुए हैं लेकिन आपके प्रवेश परीक्षा में इससे रिलेटेड क्वेश्चन कभी भी नहीं पूछे गए हैं, तो मुझे लगता है कि बताना भी आवश्यक नहीं है, क्योंकि मैं आपको उतने ही चीज बताऊं जो आपके प्रवेश परीक्षा की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है। दोस्तों मेरा इस समय लक्ष्य आपको ज्ञानी विद्वान बनाना नहीं है, मेरा लक्ष्य इसमें सिर्फ और सिर्फ आपको बीएचयू में इंटर दिलवाना है। यहाँ आने के बाद हम स्वयं ज्ञानी बन जाएंगे, इसलिए मेरा जितना काम है बस यही है कि आपको इंपॉर्टेंट चीज ही बताई जाए। तो दोस्तों अमरदास के बाद हम देखते हैं गुरु रामदास। इनके समय में दोस्तों काफी महत्वपूर्ण घटनाएं घटी जो आपके इतिहास के ही नहीं आपके जीवन से ही संबंधित है, आपके जीवन में भी काफी महत्वपूर्ण चीजें रखती हैं। तो आइए चर्चा करते हैं गुरु रामदास के समय काल में घटी घटनाओं को। तो दोस्तों आप इनके टाइम पीरियड को देख रहे होंगे 1574 से 81 तक है, 1581 तक है। कहीं अगर आपके दिमाग में अकबर आ रहा होगा दोस्तों, तो अकबर का टाइम पीरियड भी इन्हीं के आसपास ही हुआ था। कैसे, आप देखिए, 1556 से 1605 तक का कार्यकाल अकबर का रहा। तो कहीं ना कहीं इनसे कार्यकाल कुछ मिलता जुलता है, तो मैं अकबर के ही दृष्टि में अब इनके कार्यकाल को देखने का प्रयास करूंगा। दोस्तों गुरु रामदास को 500 बीघा, गांवों के अगर आप लोग जमीन जायदाद के विषय में समझते होंगे तो बीघा का मतलब समझ जाते होंगे कि 20 बिस्वा बराबर 1 बीघा होता है। तो 500 बीघा जमीन अकबर ने गुरु रामदास को डोनेट किया, अर्थात उनको दान किया। गुरु रामदास एवं उनकी वाइफ के नाम 500 बीघा जमीन अकबर ने उनको दिया। और जो जमीन उन्होंने दिया उसमें एक पवित्र तालाब भी था। तालाब काफी बड़ा था और उस जमीन की जो महत्वपूर्णता है, उसकी जो इंपॉर्टेंस है, उस तालाब की वजह से ही है। तो यह जमीन अकबर ने रामदास को दान दिया। इस जगह का नाम गुरु रामदासपुर रखा गया। दोस्तों उस जगह का जो नाम था वह रामदासपुर रखा गया, रामदासपुर। लेकिन बाद में इसी जगह का जो नाम है, ये जो तालाब है दोस्तों, यह सरोवर के रूप में बाद में चेंज हो गया। तो चूंकि सरोवर में जल था, वो जल काफी अमृत था, प्योर था, शुद्ध था, तो उसी अमृत के नाम से ही इस जगह का नाम अमृतसर पड़ गया, अमृतसर। तो दोस्तों रामदासपुर से चेंज होके उसका नाम अमृतसर पड़ गया। तो आपके प्रश्न परीक्षा में क्या प्रश्न पूछा जा सकता है कि अमृतसर की स्थापना किसने की, अमृतसर शहर की स्थापना किसने की? दोस्तों रामदास, गुरु रामदास ने उसकी स्थापना की। अमृतसर शहर का पुराना नाम क्या था? दोस्तों रामदासपुर था। किस सिख गुरु को अकबर ने जमीन दान में दी, अर्थात अकबर ने जमीन डोनेट की, लैंड डोनेट की? तो दोस्तों उत्तर है रामदास। या कभी अगर पूछा जाए कि कितना जमीन उन्होंने डोनेट की, तो 500 बीघा जमीन उन्होंने डोनेट की। ऐसे ही प्रश्न आपसे दोस्तों इंटरेस्ट में पूछे जाएंगे। इसके अलावा इनके कार्यकाल में अन्य बहुत ही महत्वपूर्ण घटनाएं घटी है जो लेकिन आपके लिए इंपॉर्टेंस नहीं रखती है, इतने ही इंपॉर्टेंस आपके रखती है, इसलिए मैंने आपको इतना ही बताया। अब आगे आप देखेंगे गुरु अर्जुन देव, ये भी काफी महत्वपूर्ण गुरु रहे हैं। इनका जो टाइम पीरियड रहा है दोस्तों वो 1581 से 1606 के बीच में रहा है। इनके समय में दोस्तों क्या क्या घटनाएं घटी, तो सबसे पहले इन्होंने आदि ग्रंथ नामक एक पुस्तक की रचना की। आदि ग्रंथ, इसे गुरु ग्रंथ साहिब भी कहते हैं, गुरु ग्रंथ साहिब। दोस्तों जिस प्रकार से हिंदुओं का जो पवित्र ग्रंथ है वेद है, उपनिषद है, मुसलमानों का अर्थात इस्लाम धर्म के अनुयायियों का जो पवित्र ग्रंथ है वह कुरान है, ईसाइयों का बाइबिल है, इसी प्रकार से जो सिख धर्म के अनुयायी हैं उनका जो पवित्र ग्रंथ है अर्थात जिसकी वह पूजा करते हैं, जिसके सिद्धांतों को वह मानते हैं, जिसके प्रिंसिपल्स को वह फॉलो करते हैं, वह आदि ग्रंथ है, जिसका दूसरा नाम गुरु ग्रंथ साहिब है। तो इस ग्रंथ की रचना किसने की? तो दोस्तों गुरु अर्जुन देव ने इसकी रचना की। इसमें उन्होंने मुख्य रूप से किस चीज का उल्लेख किया? तो दोस्तों गुरु अर्जुन देव के पहले जितने भी गुरु हुए इनकी और अपने महत्वपूर्ण सिद्धांतों को, प्रिंसिपल्स को उन्होंने इस ग्रंथ में उल्लेखित किया। इसके साथ ही साथ उसमें भारत के जो बहुत ही महत्वपूर्ण धार्मिक गुरु थे, प्रीचर्स थे, धर्म विशेषज्ञ थे, उनके भी सिद्धांतों का उन्होंने आदि ग्रंथ में संकलन किया। उसमें दोस्तों महत्वपूर्ण से कबीर, रैदास, बाबा फरीद ETC, अर्थात इनके अलावा ऐसे बहुत से 18 हिंदू ज्ञानी भी थे। ऐसे ही लोगों के उन्होंने सिद्धांतों को गुरु ग्रंथ साहिब में संकलित किया। तो अगर प्रश्न कभी भी पूछा जाए कि गुरु ग्रंथ साहिब अर्थात आदि ग्रंथ की रचना किसने की, तो गुरु अर्जुन देव ने की। इसमें उन्होंने मुख्य रूप से किन चीजों का उल्लेख किया, तो गुरुओं के सिद्धांतों का उन्होंने उल्लेख किया। इसके अलावा दोस्तों इन्होंने करतारपुर, तरण तारन, इन दो महत्वपूर्ण नगरों की दोस्तों उन्होंने स्थापना भी की, करतारपुर और तरण तारन। तो अगर प्रश्न कभी भी पूछा जाए कि तरण तारण या करतारपुर नामक नगर की स्थापना, सिटी की स्थापना किसने की, तो दोस्तों उत्तर होगा गुरु अर्जुन देव। तो दोस्तों जिस प्रकार से इनके बर्थ प्लेस को लेकर कंफ्यूजन क्रिएट होता है, उसी प्रकार से इनके डेथ प्लेस को लेके भी कंफ्यूजन क्रिएट होता है। रीजन यह है कि लोगों के माइंडसेट में यही हुआ है कि इनका जो जन्म हुआ है वह बिहार में हुआ है, बिहार के पटना में हुआ है, तो इनकी डेथ भी ऑब्वियसली वही हुई होगी। लेकिन दोस्तों इनकी जो डेथ हुई है वह महाराष्ट्र के नांदेड़ नामक स्थान में 1708 ईस्वी में हुई है। तो दोस्तों इस प्रकार से इनका जन्म कहाँ होता है, इनका जन्म कब होता है, इनकी मृत्यु कहाँ और कब होती है, यह आपका जो कंफ्यूजन बना हुआ था यह दूर हो गया होगा। अब आइए चर्चा करते हैं कि इन्होंने अपने टाइम पीरियड में 1675 से 1708 के बीच में क्या महत्वपूर्ण कार्य किए हैं, वह उसमें से कौन कौन से प्रश्न आपके प्रवेश परीक्षा में पूछे जा सकते हैं, अब उनकी हम चर्चा करते हैं। दोस्तों, मैंने पहले ही बता दिया कि इन्होंने खालसा पंथ की स्थापना की और अपने अनुयायियों को सैनिक रूप से संगठित किया, अर्थात एक प्रकार से उनको मिलिट्री के रूप में संगठित किया और उनको अब यह कहा कि अब आप जो भी काम करेंगे अपने को एक अनुशासन में रखते हुए और सैन्यवाद की परंपरा पे चल के अपने काम को आप आगे करेंगे। रीजन क्या था कि औरंगजेब जैसे जो आक्रांता थे, आतताई थे, पापाचारी थे, वह इनके अगेंस्ट में खड़े हुए थे। इन्होंने महत्वपूर्ण से क्या क्या सिद्धांत अपने अनुयायियों के लिए दिया। इन्होंने सबसे पहले यह कहा कि आप लोग अपने नाम के बाद में सिंह की उपाधि लगाएंगे। दोस्तों, आप देखते होंगे कि बंगाल जो पंजाब का रीजन है, पंजाब का जो स्टेट है, वहाँ के अधिकांश लोग अपने नाम के बाद सिंह की उपाधि लगाते हैं। तो ये परंपरा जो देने की जो परंपरा आरंभ हुई है वह गुरु गोविंद सिंह के समय से ही आरंभ हुई है कि नामों के लास्ट में सिंह लगाया जाए। इसके बाद दूसरा इन्होंने क्या कहा कि जो भी सिख धर्म के अनुयायी हैं वो मुख्य रूप से 5 महत्वपूर्ण चीजों को हमेशा अपने पास रखें। क्या क्या? कक्षा, केस, कृपाण, कड़ा, कंघा। दोस्तों, आप किसी भी सिख अनुयायी को देखते होंगे, सिख मतावलंबियों को देखते होंगे, उनके बाल बड़े बड़े रहते हैं, उनके बालों में एक कंघा टाइप का स्टिक रहता है, वो यहाँ नाइफ चाकू भी लिए रहते हैं और हाथ में चुल्ला भी पहने रहते हैं और वह अंदर एक विशेष प्रकार का वस्त्र भी पहनते हैं। तो यह 5 प्रकार के जिनकी स्टार्टिंग क से ही हो रही है, यह सिद्धांत गुरु गोविंद सिंह ने ही अपने अनुयायियों को दिया था। और साथ ही साथ इन्होंने खालसा पंथ की जो शुरुआत की दोस्तों, वह 1699 ईस्वी में की। और इन्होंने यह भी कहा कि मेरे बाद अब कोई भी सिख धर्म का गुरु नहीं बनेगा, अर्थात जो यह पद है अब मेरे बाद खत्म हो जाएगा। तो इन्होंने एक प्रकार से पद की परंपरा को भी खत्म कर दिया, पद की परंपरा का खात्मा कर दिया। तो इस प्रकार से दोस्तों इनके द्वारा कुछ किए गए महत्वपूर्ण कार्य हैं जो आपके प्रवेश परीक्षा में पूछे जाते हैं, इससे बाहर की चीज नहीं पूछे जाएंगे। अब दोस्तों इसके आगे की हिस्ट्री मैं आपको कुछ बता देना चाहता हूं, उसके बाद आप मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ रहे होंगे, जैसा सर आपको पढ़ा रहे होंगे, तो इसके आगे की घटनाओं का जिक्र वो अवश्य कर रहे होंगे। क्योंकि 1708 ईस्वी में इनकी मृत्यु हो जाती है और इन्होंने कहा भी था कि मेरे बाद अब मेरा कोई उत्तराधिकारी नहीं होगा। तो इन्हीं के एक सेवक थे जो इनके अंडर में वर्क करते थे, उनका नाम था बंदा बहादुर सिंह। बंदा बहादुर सिंह। इनका दूसरा नाम दोस्तों लक्षण सिंह था। लक्षण सिंह भी कभी कभी लक्ष्मण सिंह भी कहते हैं। तो लक्षण सिंह इनका नाम था। दोस्तों 1708 ईस्वी में जितने भी खालसा थे, जितने भी सैनिक लोग थे, उसके हेड यह बने और उन सारी की जिम्मेदारी इन्होंने ही संभाली। यह काफी दिनों तक स्ट्रगल भी करते रहे, मतलब विरोधियों का इन्होंने सामना भी किया। लेकिन 1715 ईस्वी में इनको बंदी बना लिया गया, इनका अपहरण किडनैप कर लिया गया और 1716 ईस्वी में इनकी हत्या कर दी गई। तो दोस्तों इस प्रकार से यह संक्षिप्त इतिहास सिख संप्रदाय का मैंने आप सभी के समक्ष रखने का प्रयास किया और उन सारे महत्वपूर्ण प्रश्नों को भी आपके समक्ष रखा जो आपके एंट्रेंस प्रवेश की परीक्षा से काफी महत्वपूर्ण है। यह प्रश्न उससे पूछे जाते हैं, इससे बाहर के दोस्तों एक भी प्रश्न नहीं पूछे जाएंगे। बस आप इतना याद रखिएगा कि 10 महत्वपूर्ण गुरु सिख संप्रदाय से संबंधित रहे हैं। और क्वेश्चन कभी कभी ऐसा भी पूछा जाता है कि आप सिख गुरुओं के सीक्वेंस को सही करिए। कभी मतलब ऑप्शन ऐसा रहेगा, गुरु नानक, गुरु अंगद, गुरु अमरदास, गुरु रामदास, चार ऑप्शन दे देगा, इसी में उलट पलट के लिख देगा, ऊपर नीचे कर देगा। अब आपको सही टिक करना है। तो जब आप इन दसों नाम को याद किए रहेंगे तो आप सीक्वेंस में बैठा लेंगे, इससे आपका प्रश्न गलत नहीं होगा। और इन नाम के साथ साथ अब इनके टाइम पीरियड को भी दोस्तों याद कर लीजिए, मैंने इसलिए लिख भी दिया है और आप पॉज करके इसको लिख भी लीजिएगा, इसको आप छोड़िएगा नहीं, अपने आप नोटबुक पे इसको लिख लीजिएगा। और जिस प्रकार से मैंने घटनाक्रम को बताया, इस घटनाक्रम को भी आप नोटबुक में लिखिएगा। इसके पहले मैं मोहम्मद गोरी, महमूद गजनवी, मोहम्मद बिन कासिम के विषय में भी दोस्तों जिस बातों को बताया है उसको भी आप नोट कर लीजिएगा दोस्तों, क्योंकि इससे बाहर के प्रश्न एकदम नहीं पूछे जाएंगे। और जो मैंने इस्लामिक टर्मिनोलॉजी समझाने का प्रयास किया उसको भी आप अपने नोट्स बुक में लिख लीजिएगा। और जो इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट है वो काफी कंफ्यूज हो रहे हैं कि हमें इंग्लिश में कुछ कंटेंट चाहिए, तो दोस्तों देखिए ये मेडावल हिस्ट्री की एक अपनी अलग ही विशेषता है कि इसके जो टर्मिनोलॉजी है वह चूंकि थे तो वो अरबी और फारसी में, तो उनका जो हिंदू अनुवाद है दोस्तों वो वही होता है। अब अगर उलेमा है तो अगर आप इसको इंग्लिश में लिखेंगे तो ULAMA यही होगा दोस्तों, हिंदी में भी उलेमा होगा, इसकी कोई विशेष मीनिंग नहीं होती, इसलिए आप कंफ्यूज एकदम मत होइएगा। और ये इतना इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है दोस्तों कि आप बस एक बार पढ़ने का प्रयास तो करिए, अपने आप आपको सब कुछ आने लगेगा। और मैं ज्यादा न कहते हुए इसके बाद मैं दिल्ली सल्तनत को पढ़ाऊंगा, क्योंकि दिल्ली सल्तनत दोस्तों एक बड़ा टॉपिक है, इसके लिए मैं उसके लिए एक अलग से लेक्चर रखा हूं, उसमें किसी दूसरे चीज को मैं इंक्लूड नहीं करूंगा। और अब जो मेरा अगला लेक्चर रहेगा वो दिल्ली सल्तनत में ही रहेगा। तो इसके पहले मेरे द्वारा बताए गए सारे चीजों को दोस्तों आप अच्छे से पढ़ लें, याद कर लें, क्योंकि दिल्ली सल्तनत में बिना इन चीजों को समझे आप दिल्ली सल्तनत के टर्मिनोलॉजी को आप नहीं समझ पाएंगे। तो मैं आशा करता हूं कि आप मन से पढ़ रहे होंगे, हम लोग के बताए गए चीजों को आप एकदम गहनता से अध्ययन कर रहे होंगे। आप इसी तरह पढ़ते रहिए दोस्तों। जय हिंद, जय भारत, जय BHU। आप मुझे इजाजत दीजिए, फिर अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ, दिल्ली सल्तनत के टॉपिक के साथ आपसे मैं मुलाकात करूंगा। धन्यवाद।